करने वाले हैं अपने Samsung Galaxy J2 Android phone में MIUI 8 custom ROM को इस्टॉल करने के लिए अपने डिवाइस को रूट करना होगा रूट करने के लिए अपने डिवाइस को रूट करना होगा और में तरह इस फाइल को डामलोड करना होगा फाइल सभी सेट अप हो जाने के लिए आपको इसका जो रिक प्रवाल्यूम अप और होम प्रवाइस करके दो सेकेंड टक होल्ड करके रखना है उसके अपने रिकवरी मोड में आजाओ की टी ड़ूर पी रिकवरी में फिर उसके बाद आप लोगों को वाइब बाले अप्सन में क्लिक करना और एडवांस पर क्लिक करके आपको डेटा पर उसके बाद आपको प्रिलोडों Coffee niksposیا खरके लिए कौने है फिर हो Um यह वाले बटन को क्लिक करके सक कि इसके आपको इंछ यूउ Kerry को सब्सक्रेट ungefले है इस्टाली मस्मी करने के रगद आपको ज сл습 करने के जहां पर आपने आपने यूव 2 कश्टम राम का चीक फाइल को download करके पर मुंत्तो करके अपट आपको यस वाइल को एक हुआ फ़ाइ नए को क्लिक करने के अपना है झाल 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 यहां पर आप लोगों को एक चेक मार्क देखने को भी लेगा रहे हैं आपको नेक्स्ट वाले बड़न पर क्लिक कर लेना है फिर उसके बाद आपका यह हो चुका है आपको ने फोन को रिस्टार्ट करना है तो बहुत इंतिजार कर लेन के बाद हमें मियोवाइट कॉस्टम रॉम का फर्स्ट बूर्ट देखने को मिले तो यह हमारा कॉस्टम रॉंज कर दो कर दो